हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट information में। आज हम खास खबर बताएंगे संविदा कर्मी बिहार के जितने भी है उन कैंडिडेटों को बता दूं कि सरकार इस बार संविदा कर्मी को सरकारी सेवकों जैसे लाभ देने जा रही है। साथ ही बड़ी खुशखबरी ये है कि अब सभी संविदा कर्मी की होगी परमानेंट नियुक्ति। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। बता दूं कि संविदा पर बहाल कर्मी सेवानिवृत्त या नियमित होने तक बने रहेंगे नौकरी में, यानी कि क्लियर यहाँ पर लिख दिया गया, जब तक सरकारी नियुक्ति नहीं हो जाती है, परमानेंट नियुक्ति नहीं हो जाती है, तब तक उस पद पर संविदा कर्मी बहाल रहेंगे जब तक कि सेवानिवृत्त नहीं हो जाते हैं। यानी कि यहाँ पर स्पष्ट हो चुका है कि अब आपको 60 साल तक बिहार सरकार में संविदा की नौकरी के तौर पर कार्य करना है। दूसरी तरफ सरकार सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से नियम भी जारी कर दिया गया कि अगर आपको एक साल तक जॉब करते हैं, एक साल तक आप सेवा देते हैं तो आपको पाँच पॉइंट मिलेगा सेवा, जैसे कि परमानेंट नियुक्ति की प्रक्रिया चलेगी उसमें, तो इसके अनुसार से आपको पाँच साल के लिए पच्चीस पॉइंट मिलेगा। अगर नियुक्ति उसी डिपार्टमेंट में आती है तो आपकी नियुक्ति होना तय है। तो यानी कि कुल कुल मिला जुला कर स्पष्ट हो चुका कि अब नियुक्ति परमानेंट हो चुकी है। आगे बता दूं कि प्रभात खबर के माध्यम से ये आज स्पष्ट किया जा रहा है, सरकार ने संविदा, यहाँ पे देखिए स्पष्ट लिखा हुआ है, सरकार ने संविदा कर्मियों की सेवा शर्तें में बदलाव करते हुए नियमित कर्मियों के समान कई सुविधाएं दी हैं। यानी कि अब जो नियमित कर्मियों की जो सुविधाएं मिल रही है उसी तरह से सरकार बदलाव कर दिए हैं बहुत सारे नियम में, और वैसे सारी सुविधाएं अब इस बार दिए जाएंगे। साथ ही यहाँ पर स्पष्ट ये भी बता दिया, 2007 में सामान्य प्रशासन विभाग के स्तर से संविदा कर्मियों के लिए जारी किए गए प्रावधान में कई अहम संशोधन भी किया गया है। जैसे कि 2007 में नियमावली बनाया गया था संविदा कर्मियों के लिए, उसमें कई बदलाव किया गया है, जैसे कि सरकारी छुट्टी, जैसे कि सेवानिवृत्त सॉरी संविदा कर्मियों की जो आ, सरकारी छुट्टी मिलती है, अवकाश मिलती हैं, वो अब परमानेंट सरकारी सेवकों जैसे मिलेगी। साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया है कि कर्मचारी भविष्य निधि, कर्मचारी राज्य बीमा कार्य का वार्षिक मूल्यांकन, नियमित नियुक्ति की संविदा के लिए काल का वेटेज, यानी कि सारा चीज़ यहाँ पर अब सरकार संविदा कर्मियों को परमानेंट नियुक्ति की तरह, सेवकों की तरह सारी यहाँ पर दिया गया है। आप लोग खुद से इस पेपर को पढ़ सकते हैं। साथ ही अधिक जानकारी लेना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा करके देख सकते हैं। साथ ही टेक्निकल नॉलेज से जो भी जानकारी है इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको दिखाया जाएगा। तो देखते रहिए फास्ट information. फिर मिलते हैं कुछ अगले वीडियो के साथ। Thank you.